Very good morning to all of you. सभी स्टूडेंट्स को नमस्कार। uh, बेटा इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे आपके MA, MSc और MCOM, MA, MSc और MCOM की जो प्रवेश प्रक्रिया चल रही है प्रीवियस की सरकारी कॉलेजों में, उसके ऊपर हम लोग चर्चा करने वाले हैं। और इसकी जो पहले शेड्यूल आया था उसमें कुछ परिवर्तन हुआ है और उस पूरे परिवर्तन के ऊपर मैं आप लोगों के साथ जो है शेयर करूंगा। और मेरिट लिस्ट कब आएगी और मेरिट लिस्ट के अतिरिक्त जो है आप कब तक फीस जमा करा पाओगे, तो उन चीज़ों के ऊपर भी मैं आपको एक अनुमान दे दूंगा। लेकिन सबसे पहले जो महत्वपूर्ण खबर है वो तो ये है कि पहले आप लोग 18 तारीख तक फॉर्म भर पा रहे थे, अब आप 1 जनवरी तक फॉर्म भर पाओगे और 1 जनवरी 2022 तक, राइट। तो आपके लिए एक बहुत बड़ा अवसर जो है आयुक्तालय कॉलेज शिक्षा ने दिया है। तो एक तो ये खबर है। और ये किन किन बच्चों के लिए है जिनका कोई कास्ट सर्टिफिकेट नहीं बना था या फिर जिनके कुछ फाइनल ईयर के रिजल्ट्स नहीं आए थे, उन बच्चों के लिए बहुत बड़ा अवसर है। तो आप लोग जो है अपने साथियों के साथ शेयर करें। MA की फॉर्म बढ़ गई है, MA फॉर्म के फॉर्म भरने भरने की, तो इसलिए आप लोग जो है मैक्सिमम संख्या में जो स्टूडेंट्स हैं वो MA का फॉर्म जो है भरें अब। और पीजी निश्चित तौर पर आपकी सब्जेक्ट को स्ट्रॉन्ग करता है यदि आप लोग अच्छा सा पढ़ते हो तो, और करियर में बहुत सारे अवसर जो है MA करने के बाद मिलते हैं। तो आप लोगों को निसंदेह जो है यदि आप लोग कुछ नहीं कर रहे हैं, सिर्फ कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, तो मैं आप सबको सलाह दूंगा कि MA का फॉर्म ज़रूर भरें। सिर्फ प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी यदि आप कर रहे हैं तो, क्योंकि MA की एक एडिशनल डिग्री आप लोगों के पास होगी जो इन फ्यूचर आपके काम आएगी, तो इसलिए आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। और ये जो विस्तृत कार्यक्रम है वो यथा समय जारी कर दिया जाएगा। इसका मतलब ये है कि अभी चूँकि काफ़ी टाइम है, 18 तारीख ही ये 18 तारीख के बाद आप देखोगे आज 19 तारीख हुई है और इसके बाद लगभग 13 दिन और है। तो बाद में 2-4 दिन के बाद में जब भी आयुक्तालय प्रॉपर तरीके से ओपन होगा, आज चूँकि छुट्टी का दिन है, तो फिर ये पूरा शेड्यूल कि कब आपकी लिस्ट आएगी, कब तक फीस जमा करा पाओगे, कब डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा, उसके बारे में आप लोगों को सूचित समय पर कर दिया जाएगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट सी न्यूज़ थी, मुझे लगा कि आप लोगों के साथ शेयर करना चाहिए तो शेयर किया है। उम्मीद है कि आपके लिए यूज़फुल रहेगा। आप सभी को ऑल द बेस्ट और शुभकामनाएं। और मैं पुनः सारे स्टूडेंट से कहना चाहूँगा कि बेटा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो है जो दो लिंक हैं दिए हुए, एक तो टेलीग्राम ग्रुप का है जो बिल्कुल DS Educator के ही नाम से है, और इसके अतिरिक्त जो है आप लोगों को मैं ये कहना चाहूँगा कि व्हाट्सएप के डिफरेंट ग्रुप हैं, तो वहाँ भी आप लोग जो है बिल्कुल रेगुलर और नियमित अपडेट के लिए मेरे साथ जुड़ सकते हो, आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। आप सभी को ऑल द बेस्ट और शुभकामनाएं।
और जिन स्टूडेंट्स को मेरे वीडियोज़ से प्रॉब्लम है, मैं बेटा उनसे बहुत विनम्र निवेदन करूंगा कि आप लोग जो है अनसब्सक्राइब कर दें, कोई दिक्कत नहीं है। और जितने मैं कोई अनधिकृत जो सूचना है वो नहीं दे सकता, अनुमानित सूचनाएं दे सकता हूं, या कोटा यूनिवर्सिटी या कोई भी विश्वविद्यालय की, या फिर जो सूचना ऑफिशियल होती है वो दे सकता हूं। यदि किसी को लगता है कि मैं फेक सूचनाएं दे दूं और आपको पहले से ही एडवांस में फालतू की चीज़ें बता दूं तो वो संभव नहीं है। आप लोग चाहें तो अनसब्सक्राइब कर सकते हैं। आप सबका स्वागत ही रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है। आप सभी को ऑल द बेस्ट, शुभकामनाएं।